हेलो दोस्तों, आज बनाएंगे बहुत ही टेस्टी soyachap करी। एक बार इस तरीके से बनाएंगे तो आपकी भी ये फेवरेट हो जाएगी। जो लोग नॉन वेज खाते हैं उनके लिए भी ये बेस्ट ऑप्शन है। बहुत ही टेस्टी यम्मी बनकर तैयार होगा। तो इसको बनाने के लिए सबसे पहले हमें पानी गर्म करना है। तो यहाँ पे ना हमने बहुत ज़्यादा पानी गर्म नहीं किया है, हाँ अच्छे से गर्म हो गया है। अब जो ये soyachap की स्टिक है ना, इसमें डाल देंगे। इससे क्या होगा, ये फ्रोज़न soyachap है और ये काफ़ी ज़्यादा ठंडे होते हैं और ये सख्त होते हैं, तो इनको गुनगुने या गर्म पानी में ज़रूर से डाल के रखना है, लगभग हमें 3 से 4 मिनट के लिए। और गर्म पानी में अगर गर्मी है, गर्मी का टाइम है तो आप एक बॉयल भी दे सकते हैं, क्योंकि गर्मियों के टाइम में फ्रोज़न में बर्फ़ जमी हुई होती है। और ये 2 से 3 मिनट में soyachap अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो इन सारे soyachap को निकाल लेंगे एक प्लेट में और इनको ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। ये स्टेप आपको ज़रूर करना है, इससे soyachap हमारे बहुत ही अच्छे बनकर तैयार होंगे। इधर हमने कढ़ाई में तेल को गरम किया है, तेल अच्छे से गरम हो गया है, तब इसमें डाल देंगे हम प्याज। तो इसमें हमें थोड़ा सा प्याज ज़्यादा चाहिए होता है, तो यहाँ पे लगभग हमने 3 से 4 प्याज की मीडियम साइज़ के स्लाइस कर लिए हैं, इनको डाल दिया है कढ़ाई में। इधर ये फ्राई होंगे तब तक soyachap हमारे ठंडे हो गए हैं, तो इनकी हम स्टिक इस तरीके से निकाल देंगे। स्टिक निकालने से क्या होता है, जब हम soyachap बनाते हैं पीसेस में तो इनका फ्लेवर अंदर तक जाता है। और इन soyachap को अब हम इस तरीके से पीसेस में कट कर लेंगे। तो यहाँ पे मीडियम साइज़ के पीस काटे हैं, ना ही बहुत बड़े और ना ही बहुत छोटे। एक soyachap से लगभग 5 पीस हमने किए हैं। और इसी तरीके से हमने सारे soyachap
को कट करके रख दिया है। इधर तब तक प्याज भी अच्छे से भुन गया है, लेकिन ये अभी पूरा नहीं कुक हुआ है, इसे हमें और फ्राई करना है। लेकिन ध्यान रखिएगा, प्याज बिल्कुल भी जलना नहीं चाहिए, नहीं तो फिर स्मेल इसकी अच्छी नहीं आएगी। अब यहाँ पे डाल देंगे इसका फ्लेवर बढ़ाने के लिए एक बड़ा अदरक का टुकड़ा, जिसे हमने छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिया है। साथ में डाल देंगे 10 से 12 लहसुन की कलियाँ, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अगर आप परफेक्ट soyachap की recipe चाहते हैं तो एक एक चीज़ को फॉलो करिएगा, इससे आपका soyachap बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होगा। और प्याज अच्छे से भुन गया है तो बस प्याज को हम निकाल लेंगे एक प्लेट में और इसे ठंडा होने के बाद इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। अब हमने क्या किया है, यहाँ पे कढ़ाई में कुछ तेल है वही तेल रखा है। अब इसमें जो हमने soyachap को काट के रखा था वो डाल देंगे और soyachap को हम फ्राई करेंगे। अब सबसे बड़ी बात यह है, अगर आप इन soyachap को हाई फ्लेम पे फ्राई कर देंगे तो इनमें एक एक लेयर निकलेगी नहीं और जो आपके soyachap बनेंगे उनका फ्लेवर अंदर तक जाएगा नहीं। तो आप लो टू मीडियम फ्लेम पे इन्हें अच्छे से फ्राई करिएगा और आप देख सकते हैं कि soyachap फ्राई हो रहे हैं और इनमें इनकी लेयर अलग अलग दिख रही है। अगर आप मीडियम फ्लेम पे, लो टू मीडियम फ्लेम पे इनको फ्राई करेंगे तो एकदम परफेक्ट हमारे ये soyachap फ्राई होंगे। अगर आप हाई फ्लेम पे फ्राई कर देंगे तो ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो सबसे बड़ी चीज़ आपको इस जगह पे ध्यान रखनी है soyachap को फ्राई करते समय। soyachap मेरे अच्छे से फ्राई हो गए हैं तो बस इनको भी निकाल लेंगे हम एक बर्तन में। और अब इससे हम कढ़ाई से तेल को कर देंगे कम। सेम वही तेल रखा है। अब इसमें डालेंगे कुछ खड़े मसाले, 2 तेज पत्ता, लौंग, काली मिर्च, जीरा, दालचीनी का टुकड़ा, जो भी मसाले हों खड़े वो आप ले सकते हैं। 1 चम्मच भरकर डाल देंगे देगी मिर्च और चौथाई चम्मच के करीब हल्दी पाउडर। इस समय जो ये आप मसाले डाल रहे हैं, गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखना, नहीं तो मसाले जल जाएंगे। सारे मसाले डालकर अच्छे से मिला देंगे और भूनना नहीं है, सिर्फ मिलाना है। अब यहाँ पे हमने 3 टमाटर की प्योरी बनाई है। 3-4 प्याज का यूज़ किया है तो हमें 3 टमाटर लेने हैं। इसमें हमें प्याज एक कम ही रखना है। टमाटर की प्योरी बनाई और इस मसाले में डाल दी। अब ऊपर से डाल देंगे नमक, ताकि ये बहुत ही जल्दी मसाला भुनने लगे। टमाटर डालने के बाद नमक डालने से टमाटर जल्दी पक जाते हैं और ग्रेवी भी अच्छी बनकर तैयार होती है। तो टमाटर डाल दिया है बढ़िया से और इनमें नमक भी डाल दिया है। अब इन्हें हम मसाले को भूनेंगे अच्छे से। और ये देखिए मसाले तेल भी अच्छे से छोड़ दिया है, अच्छे से भुन रहा है मसाला। और जब तक इधर मसाला भुन रहा है, मसाले को इधर छोड़ देंगे, तब तक हम इन्हें मैरिनेट करेंगे। जो हमने soyachap को फ्राई करके रखा था इन्हें हम मैरिनेट करेंगे। इन्हें और भी ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए इसमें 1 चम्मच भरकर देसी घी डाल दीजिए और साथ में 1 कप के जितना फ्रेश दही। दही खट्टा नहीं होना चाहिए, इस बात का ध्यान रखिएगा। दही डालकर सारे soyachap में अच्छे से दही को मिला देंगे और इनको छोड़ देंगे मैरिनेशन के लिए। लगभग 10 से 15 मिनट के लिए इन्हें छोड़ देना है। और ये देखिए इतनी देर में कितना बढ़िया हमारा मसाला भुनकर तैयार है। तेल भी बहुत अच्छे से छोड़ दिया है। अब हम इसमें डालेंगे मसाले, क्योंकि हमने सिर्फ और सिर्फ नमक यूज़ किया था, अभी मसाले नहीं डाले हैं। तो अब इसमें डालेंगे 1 बड़ा चम्मच भरकर धनिया पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे गरम मसाला पाउडर, इससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। और हल्दी पाउडर हम पहले ही यूज़ कर चुके हैं, तो अब हमें इसमें मसाले नहीं यूज़ करने हैं बहुत ज़्यादा। और आधा चम्मच के करीब डाल देंगे कोई भी सब्जी मसाला। और सारे मसालों को अच्छे से मसालों में मिला लेंगे और मसाले भी बहुत अच्छे से भुन जाएंगे। और टमाटर भी देखिए क्वांटिटी में भी कम हो गए हैं और इसकी ग्रेवी भी बहुत अच्छी एकदम बढ़िया बनकर तैयार हो रही है।
अब जो हमने प्याज को पीस कर रखा था, ये हमने प्याज को पीसा है और अब प्याज को हमें बाद में ऐड करना है, क्योंकि टमाटर कच्चे थे तो टमाटर को हमें भूनना है और प्याज ऑलरेडी पका हुआ है तो हमें प्याज को पकाना नहीं है, इसे हमें सबसे बाद में डालना है। और मसालों के साथ इन्हें एक बार अच्छे से मिलाते हुए इन्हें 2 मिनट के लिए भून लेना है। अब इधर हमारे जो soyachap वो भी अच्छे से मैरिनेट हो गए, मसाले भी भुन गए हैं। तो बस अब soyachap डाल देंगे इन मसालों में और गैस की फ्लेम को लो रखिएगा ताकि दही है, दही फटे नहीं। गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इन मसालों को, soyachap को एकदम बढ़िया से मिलाएंगे इस तरीके से। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखिएगा और इन मसालों के साथ soyachap को लगभग 2 से 3 मिनट के लिए अच्छे से भूनना है। बहुत अच्छा टेस्ट आएगा, एकदम अंदर तक soyachap के मसालों का टेस्ट जाएगा। और अच्छे से भुन गए हैं, बढ़िया से तेल भी छोड़ रहे हैं। तो बस अब इसमें डाल देंगे पानी। तो यहाँ पे जो हमने soyachap फ्राई किए थे ना जिस पानी में, उस पानी को फेंकना नहीं है क्योंकि वो पानी गुनगुना है और फ्लेवरफुल है, तो वही पानी हम यहाँ पे ऐड करेंगे। और गर्म पानी है तो उबाल भी बहुत जल्दी आने लगा। बस लिड लगाएंगे और इसे 5 मिनट के लिए कुक होने देंगे। और 5 मिनट के बाद बहुत ही टेस्टी हमारे soyachap बनकर तैयार है। इसके आगे जो लोग नॉन वेज खाते हैं वो भी भूल जाएंगे, इतनी गज़ब ये सब्जी बनकर तैयार होती है। लुक आप देख सकते हैं कि ये सब्जी कितनी ज़्यादा टेस्टी लग रही है। ऊपर से डाल दीजिएगा खूब सारा हरा धनिया और जब इसे सर्व करिए ना, 1 चम्मच देसी घी डालिएगा, इतना गज़ब टेस्ट आएगा। अगर जो लोग पहली बार भी soyachap बना रहे हैं ना, वो भी जिसे भी बनाकर खिलाएंगे वो भी उंगलियां चाटते रह जाएंगे जो भी खाएगा। इसे आप रोटी, पूड़ी, पराठा, चावल, नान या फिर मिस्सी रोटी किसी के साथ सर्व करिएगा। या ये सब्जी इतनी ज़बरदस्त लगती है कि मेरे घर में तो soyachap बहुत ही फेवरेट है। और ये वाली soyachap recipe किसी ने मंगवाई थी तो वही मैंने आपके साथ शेयर की, जिन्होंने बोला कि आपके हाथ का soyachap खाना है तो मैंने उनके लिए बनवा के भेजी है। ये बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर तैयार हुई है। आप भी अगर इस तरीके से बनाएंगे और इसका फ्लेवर देखिए, अंदर तक एकदम इसके फ्लेवर भरा हुआ है। तो अगर आपको भी ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर।